हेलो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे। और इतने दिन से मेरा कोई वीडियो नहीं आया, इस वजह से आप परेशान भी होंगे और सोच रहे होंगे कि आज भाई का आजकल वीडियो कैसे नहीं आ रहा है। तो दोस्तों दरअसल बता दूँ, दरअसल मेरा तबीयत कुछ ठीक नहीं था, इसलिए मेरा वीडियो आ नहीं पा रहा था। तो आज मैं आप लोगों के लिए एक वीडियो लेकर आया हूँ, जो कि इस रायपुर के अंतर्गत ये वीडियो है। तो आप लोगों को शायद पसंद आएगा इस वीडियो को देखकर। तो आशा करता हूँ आप मेरे इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखें और हमारे चैनल पर आप अगर नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ जो साइड में बेल आइकन होता है उसके प्रेस कर लें, ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। दोस्तों इसमें कोई पैसा नहीं लगता, नहीं कोई चार्ज लगता है। इससे आपका क्या होगा कि आप हमारे चैनल के साथ जुड़ चुके होंगे और ऐसे ही कुछ नया वीडियो हम लेकर आएंगे तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिलेगा और आप उस वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं ये जिसको Kamal vihar बोला जाता है, जो रायपुर के अंतर्गत आता है यहाँ पे। और यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी अच्छा प्लॉटें वगैरह बिक रहे हैं और बन भी रहे हैं। तो जो पैसे वाले हैं वो तो यहाँ पर ख़रीदने के लिए काफ़ी बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। और यहाँ पर देख सकते होंगे आप लोग, यहाँ पर लाइटें वगैरह बहुत सारी लगी हुई है, जो अभी कनेक्शन, लाइट की कनेक्शन यहाँ पर जुड़ी नहीं है। वहाँ पे अभी सरकार इस इस नतीजे पे ध्यान दे रही है, लेकिन अभी यहाँ पर उतना ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं हो पाया है। आगे हम आपको और दिखा रहे हैं। और यहाँ पर आप देख सकते होंगे काफ़ी ज़्यादा फ्लैटें वगैरह बन चुकी हुई है और यहाँ पर लोग इसमें किराया से रहते भी हैं और पूरी तरह से का अभी तैयार हुआ नहीं है। आप देख सकते हैं अभी बन रहा है प्रोजेक्ट, काफ़ी अभी काम यहाँ का चालू है। और यहाँ पर लाइट कनेक्शन अभी स्टार्ट नहीं हुआ, इसलिए सोलर जो लाइट होता है, सूर्य के माध्यम से जो लाइट चलता है, वो यहाँ पर अभी लगा हुआ है। तो इसमें अभी बनने में काफ़ी टाइम लग जाएगा दोस्तों। और ये यहाँ पर सेक्टर के हिसाब से है, एक सेक्टर दो सेक्टर के हिसाब से। और अभी जो मैं खड़ा हूँ ये सेक्टर एक है और यहाँ पर काफ़ी बहुत बड़ा है, आप देख सकते हैं या फिर काफ़ी बहुत बड़ा है ये जगह। अगर आपको यहाँ पर ज़मीन वगैरह ख़रीदना हो तो प्रॉपर्टी डीलर के थ्रू यहाँ पर आप ख़रीद सकते हैं। और कुछ सालों बाद दोस्तों यहाँ पर काफ़ी अच्छा नज़ारा यहाँ पर देखने को हमें मिलेगा, आप देख सकते होंगे।
देख सकते होंगे यहाँ पर काफ़ी अच्छा पेड़ पौधे लगे हुए हैं। पहले एक बंजर ज़मीन कहलाता था ये जगह, लेकिन अभी धीरे धीरे ये एक स्मार्ट सिटी के रूप में रायपुर तो आ ही गया हुआ है। स्मार्ट सिटी के अंतर्गत अब ये Kamal vihar भी आने लगा है। और इस Kamal vihar को हर इंसान जानता है, बच्चे बच्चे से पूछोगे तो भी यहाँ पर आपको भेज देगा, कोई किसी को भी पूछोगे आराम से बता देगा, है ना। तो अब हम आपको बताते हैं कि यहाँ पर कुछ कुछ पोल्ट्री फार्म वगैरह बना हुआ है। आप देख सकते होंगे सीधे में जो बना हुआ है वो पोल्ट्री फार्म है, है ना। और आगे आपको ले चलते हैं, कुछ नज़ारा आपको देखने को मिलेगा। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा प्लाट, बड़े बड़े प्लॉट हैं, चार एकड़ पाँच एकड़ का। आप खरीद सकते हैं अगर ख़रीदना चाहें तो। देख सकते हैं कितना अच्छा नज़ारा रोड है यहाँ पर। और ये रोड तो पहले ही बना दिया है सरकार ने, और जो बिकने वाला जो ज़मीन वगैरह है उसको खाली स्थान छोड़ छोड़ दिए हैं। डिब्बे डिब्बे जैसे बनाते हैं, इस तरीक़े से डिब्बे डिब्बे बनाकर यहाँ पे छोड़ दिए हैं, लोग देख सकते होंगे। और यहाँ पे अभी काफ़ी ज़्यादा स्टार्ट बिल्डिंग वगैरह बनने को काफ़ी स्टार्ट हो गया है। और ये यहाँ पे बिल्डिंग वगैरह बनना चालू है। जो जो ख़रीद लिए हैं वो अपना अपना ख़रीद के बना रहे हैं। अब यहाँ पर देख सकते हैं लाइट वाइट का लाइट वगैरह का सुविधा यहाँ पर काम चालू है, क्योंकि अब जब इंसान इस जगह में बसना मतलब रहना शुरू कर देंगे तो लाइट का तो ज़रूरत तो सभी लोग को पड़ना ही पड़ना है। आप लोग देख सकते होंगे खंभे पे काफ़ी ज़्यादा लाइटिंग वगैरह का यहाँ पर सोलर लाइट वगैरह लगा हुआ है जो सूर्य के माध्यम से चलता है। यहाँ पर मशीन भी है, देखो लग चुका है वहाँ पे ट्रांसफार्मर वगैरह जैसा काम चालू है इसलिए। और यहाँ पे दोस्तों एक वी वाई हॉस्पिटल भी है, जहाँ पेशेंट वेशेंट हॉस्पिटल भी पास में पड़ता है, यहाँ से काफ़ी पास में पड़ता है हॉस्पिटल। आपको अगर दिखाऊंगा तो मैं दिखा सकता हूँ, एक सेकंड आपको दिखाता हूँ मैं। आप जो वहाँ पर वाइट कलर का जो बिल्डिंग देख रहे हैं, ये जो बिल्डिंग है ये यहाँ का वी वाई हॉस्पिटल है Kamal vihar का, जो यहाँ पर अभी काफ़ी फेमस है ये भी वी वाई हॉस्पिटल। और यहाँ का ये जो आप सामने लाइटिंग दिख रहे हैं, यहाँ का मेन गेट है, देख सकते हैं। और ये गेट में कोई दरवाज़ा वगैरह नहीं है दोस्तों, ये काफ़ी मजबूत मजबूती से बना हुआ है। और इसके ऊपर में लिखा हुआ है Kamal vihar.
हाँ दोस्तों दोस्तों हमारा वीडियो आपको ज़रूर पसंद आ रहा होगा। अगर हमारा वीडियो आपको पसंद आए तो दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबा लेना, ताकि हम कोई भी नया वीडियो डालें तो आपको नोटिफिकेशन उसका मिलता रहे। और दोस्तों माफ़ी चाहता हूँ क्योंकि इतना दिन से मेरा कोई वीडियो नहीं आ पाया, उसके लिए I am very very sorry. अपने व्यूवर्स लोगों से मैं यही कहना चाहूँगा। और आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो और यहाँ पर कुछ नज़ारा अभी तो देखने को हमें मिला नहीं है, तो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर अभी सरकार ध्यान दे रही है और काफ़ी ज़्यादा उन्नति हो रही है हमारे इस Chhattisgarh में। और क्या अभी आचार संहिता चल रहा है तो इस वजह से सारा काम अभी रुका हुआ है, क्योंकि भाई जब कोई सरकार आएगा तभी तो उस चीज़ को करके दिखाएगा, है ना। तो अब देखते हैं जो नया सरकार आ रहा है वो क्या कमाल करके दिखाता है हमारे Chhattisgarh में। तो दोस्तों आप देख सकते हैं वी वाई हॉस्पिटल का लाइट चालू हो गया, जो रेड कलर का जल रहा है वो वी वाई हॉस्पिटल है। वो सामने देख रहे होंगे वही वी वाई हॉस्पिटल है। यहाँ से आपसे दूर को नज़र नहीं, दूर से नज़र नहीं आ रहा होगा, लेकिन हम कभी वहाँ उस साइड जाएंगे तो हम आपको ज़रूर दिखाएंगे, जो यहाँ से काफ़ी नज़दीक में है। और यहाँ से मार्केट वगैरह जाने के लिए भी काफ़ी थोड़ा सा दूर पड़ सकता है, लेकिन अब धीरे धीरे जैसे कि इंसान यहाँ पर रहना स्टार्ट हो जाए तो क्या शायद यहाँ पर मार्केट भी लग जाए। तो दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगले वीडियो में हम फिर हम आपसे मिलेंगे, तब तक के लिए have a nice day. जय हिंद, वंदे मातरम।